इस वीडियो में प्रेजेंट करने वाले हैं हमारी A to Z English vocabulary series की एल्फ अल्फ़ाबेट का थर्ड वीडियो जो कि एल्फ अल्फ़ाबेट का आखिरी वीडियो होगा। जैसे कि आप इसके अंदर देख सकते हैं एल्फ अल्फ़ाबेट में हमने नियरली 150 वर्ड्स सेलेक्ट किए थे, जो कि आपके सभी पेपर में आते हैं और सभी पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। उसमें से हम अभी इस वाले वीडियो में थर्ड वाला वीडियो प्रेजेंट कर रहे हैं, वो भी tricks के साथ में। सो फ्रेंड आपका पहला वर्ड है फ्लिकर फ्लिकर यानी कि टिमटिमाना। A light that shines in an unsteady way synonyms इसके glimmer twinkle gleam example a feeling or an emotion that last for only a very short time तो फ्लिकर में आप इसको ऐसा कर सकते हैं कि I saw a flicker in the night ये आप इसको एग्जांपल अज्यूम कर सकते हैं। तो फ्लिकर यानी कि a light that shines in an unsteady way अब इसको याद करने का तरीका देखिए बियर पी के आई को फ्लिकर करता है, यानी कि टिमटिमाता है, यानी कि टिमटिमाता है। ये एग्जाम्पल नहीं है, ये भी इसका एक मिनी ही है, जो कि आपके सामने प्रेजेंट है इस वक्त। ओके एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था अभी, और इसको याद करने का तरीका क्या है, बियर पी के आई को फ्लिकर करता है। बियर पी के क्या होता है, नॉर्मली आई और बॉडी मूवमेंट क्या होने लगते हैं, डगमगाने लगते हैं। तो और आंखें भी क्या होती है, फ्लिकर होने लगती है। फ्लिकर यानी कि टिमटिमाना। अगला वर्ड है फ्लाइटी। फ्लाइटी नारी के जैसे स्वभाव। A flighty woman is one who cannot be relied on because he is always changing activities, ideas और partners without treating them seriously. तो फ्लाइटी वुमेन वो है जो कि काफ़ी ज़्यादा फ्लर्ट करती है लोगों के साथ में और ज़्यादा सीरियस नहीं होती है अपने आइडियाज़, एक्टिविटीज़ या फिर पार्टनर्स के बारे में। सिनोनिम्स है इसके अनडिपेंडेबल, कैप्रिशियस एंड फिकल। कैप्रिशियस और फिकल ये दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। दोनों का मतलब है जो चीज़ें बदलती रहती हैं टाइम से या जल्दी जल्दी, उसको बोलते हैं फिकल या फिर कैप्रिशियस या फिर flighty. Example, I had flighty girlfriend in my college days. याद करने का तरीका, फ्लाइट में काम करने वाली लड़कियां कैसी होती हैं, फ्लाइटी होती हैं। फ्लाइट में अक्सर आपने देखा होगा फ्लाइट में जो काम करने वाली लड़कियां हैं वो कैसी होती है, फ्लाइटी होती है। ओके, तो फ्लाइट और फ्लाइटी एक जैसे वर्ड्स हैं जो कि आप रिलेट करके इजीली याद कर सकते हैं। तो फ्लाइट एंड फ्लाइटी, फ्लाइटी यानी कि कि जो एक वुमेन जिसके आइडियाज़ और पार्टनर्स जल्दी बदलते रहते हैं। फ्लिंच, विमुख होना, to make a sudden movement with your face और body as a result of pain, fear, surprise etcetera. कभी कभार जब कभी आपको पिन चुभ जाती है या फिर कुछ भी चुभता है या लगता है तो आप फ्लिंच करते हैं। आपका जो मूवमेंट होता है फेस का वो कैसा होता है, फ्लिंच होता है, तो उसको बोलते हैं अपन विमुख होना। सिनोनिम्स है recoil, cringe, balk and quail. Example है flinched at the sight of the blood. याद करने का तरीका, फ्लाई आपको पिंच किया तो दर्द से आप फ्लिंच हो गए। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, फ्लाई अगर आपको पिंच करेगी तो आप क्या होंगे, फ्लिंच होंगे। फ्लिंच यानी कि अजीब सा चेहरा बनाएंगे जैसे कि बहुत देर से लगी है, तो उसको बोलते हैं फ्लिंच। फ्लिप, झटका देकर कोई काम शुरू करना। Dive in which the diver somersaults before entering the water. तो जो आप एकदम से कूदते हैं पानी के अंदर या फिर कोई झटका देके एकदम से आप जंप करते हैं उसको बोलते हैं फ्लिप करना। India flip its mind of friendship after terrorist attack. याद करने का तरीका, फ्लॉप नहीं होना चाहिए, फ्लिप।
देखिए ये घूम रहा है, ये फ्लिप मार रहा है ये बंदा। अगर ये फ्लॉप हो गया तो इसकी बैक में बहुत ज़ोर से लगेगी और कमर टूट भी सकती है, गर्दन भी टूट सकती है। ये दो बहुत ही मेजर पार्ट्स हैं जो कि इसमें डेंजरस होते हैं। तो अगर ये फ्लॉप नहीं होना चाहिए कभी भी फ्लिप, फ्लॉप और फ्लिप एक जैसे वर्ड्स हैं जिनको आप इजीली याद कर सकते हैं। फ्लिपेंट, वाक चपलता, showing that you do not take seriously something as seriously और as other people think you should. तो कोई भी चीज़ जिसको आपको सीरियसली लेना चाहिए लेकिन आप लेते नहीं हैं तो उस चीज़ को बोलते हैं आप फ्लिपेंट। सिनोनिम्स है फ्लिप करना, facetious and insouciant. Example, you can't afford to be flippant about such matters. याद करने का तरीका, आपका पैंट पैंट क्या हो रहा है, स्लिप हो रहा है, फिर भी आप फ्लिपेंट है। आपका पैंट जो है, कई बार कैसा होता है कि आप 32 वेस्ट की पैंट पहन लेते हैं और आपकी वेस्ट 28 ही है, तो पैंट क्या हो रहा है, स्लिप हो रहा है, पैंट नीचे स्लिप हो रहा है और फिर भी आप कैसे हैं, फ्लिपेंट है। आपको फ़र्क ही नहीं पड़ता, आप उस चीज़ को लेकर सीरियस ही नहीं है कि आपने बेल्ट यूज़ किया है कि नहीं किया। तो पैंट स्लिप हो रहा है और फिर भी आप फ्लिपेंट है, यानी कि showing that you are not taking something serious as you should have to take it. Flit यानी कि भाग जाना, उड़ जाना, to move lightly and quickly from one place or thing to another. Synonyms इसके dart, skim and flutter. Example, he flits from one job to another. याद करने का तरीका, फ्लाइट दिल्ली मुंबई के बीच में फ्लिट करती है। फ्लाइट क्या करती है, दिल्ली मुंबई के बीच में फ्लिट करती है, यानी कि उड़ती है। तो फ्लाइट और फ्लिट एक जैसे वर्ड्स हैं जिनको आप याद कर सकते हैं। फ्लोए, तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा। Floating ice formed in large sheet on a surface of a body of water. Synonyms इसके आइस फ्लो, आइसबर्ग, आइस या फिर field. Example, I saw a large floe in the river when I was travelling to Himachal. तो फ्लो मैंने देखा यानी कि तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा। वाटर में फ्लो करने वाली आइस कैसी है, फ्लो है। जिस यहाँ पे देख सकते हैं आप, वाटर में जो फ्लो कर, कर रही है वो आइस कैसी है, फ्लो है, यानी कि बर्फ का टुकड़ा है। तो फ्लो यानी कि तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा। फ्लोरिड, लाल चेहरा। Blowsy, a florid complexion having too much decoration of detail. Synonyms ruddy, sanguine and blowsy. Example, after the serious questions actor face turn into florid. Florid यानी कि लाल चेहरा, यानी कि बहुत ज़्यादा डेकोरेशन यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा आपने मेकअप कर लिया है, तो आपका कैसा हो गया है, फ्लोरिड हो गया है। या फिर एकदम से गुस्से से आपका चेहरा लाल हो जाना, शर्म से हो जाना, उन सब चीज़ों को बोलते हैं फ्लोरिड। फ्लोरिडा में हर चीज़ कैसी है, फ्लोरिड होती है, यानी कि लाल जैसी होती है होती है। फ्लोरिडा, फ्लोरिड एक जैसे वर्ड्स हैं, तो आप लाल कलर से इसको रिलेट कर सकते हैं। फ्लोटसम, कूड़ा या फिर कचरा। ब्रैकेज, डेब्रिश और refuse from a ship found floating in the water. Synonyms इसके debris, jetsam, wreckage and junk. Example, the human flotsam of inner cities. याद करने का तरीका, फ्लोट करते सम चीज़ कैसी है, वो फ्लोटसम है। जैसे ये देखिए आदमी ये फ्लोट कर रहा है तो ये कैसा है, ये फ्लोटसम है। फ्लोट करते देखिए आदमी तो है, को कचरा नहीं बोलेंगे, फ्लोटसम नहीं बोलेंगे, फ्लोट करते हुए सब चीज़ें, जैसे आदमी यहाँ पे तैर रहा है और उसके हाथ में और पैर में कोई चीज़ अटक गई है तो वो क्या है? फ्लोटसम है, यानी कि कचरा है वो, जो उसके आसपास जो पैरों में अटक रहा है उसके। तो कभी भी अपन बीच पे जाते हैं तो बहुत सारा फ्लोटसम दिखता है वहाँ पे स्विमिंग करते वक्त तो उसको बोलेंगे अपन फ्लोटसम। फ्लॉन्डर फ्लॉन्डर यानी कि अशुद्ध करना या फिर फड़फड़ाना। To struggle to know what to say और टू डू और how to continue with something. Synonyms है इसके dither, flatter, waver, dawdle. Example, his abrupt change of subject left her floundering helplessly. तो फ्लॉन्डर यानी कि कोई भी चीज़ को लेके स्ट्रगल करना, बोलने में, करने में, कंटिन्यू करने में, उसको बोलते हैं फ्लाउंडर। फाउंडर लोग ब्लॉन्डर करेगा तो पार्टी फ्लाउंडर करेगा, ब्लंडर करेगा। आडवाणी जी जो हैं ये पार्टी के फाउंडर में से एक हैं। अगर ये ब्लंडर करेंगे तो कैसा होगा? फ्लाउंडर, पार्टी कैसे हो जाएगी? फ्लाउंडर करेगी। ओके, लाल कृष्ण आडवाणी फाउंडर हैं और ब्लंडर करेंगे तो पार्टी कैसे हो जाएगी? फ्लाउंडर हो जाएगी, यानी पार्टी में कुछ करने को बचेगा नहीं और बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करेगी पार्टी। तो फाउंडर लोग अगर ब्लंडर करेंगे तो फ्लाउंडर कर हो जाएगा। तो एक जैसे वर्ड से तीनों और रिलेट करके आप आसानी से याद कर सकते हैं। तो फ्लाउंडर यानी कि अशुद्धि करना, तड़फड़ाना। फ्लॉन्ट, खुला नियम को तोड़ना। To show that you have no respect for law etcetera by opening not obeying it, openly not obeying it. Synonyms है इसके डिफे करना, स्कॉन करना, स्कॉफ, जाइब। ये तीनों ही वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको आपका मीनिंग पता होना चाहिए। स्कॉन, स्कॉफ एंड जाइब। तो इसका मतलब है किसी भी नियम को तोड़ना। Example, policeman hate those who flaunt the rules. याद करने का तरीका, आउटसाइड जाके फ्लॉन्ट करते हैं। आउटसाइड देखिए फोटो में आप ड्राइविंग कर रहे हैं और आप फोन भी काम में ले रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हैं आप? फ्लॉन्ट कर रहे हैं, आप ये नियम को तोड़ रहे हैं, ओबे नहीं कर रहे हैं लॉज को, तो आउटसाइड जाके फ्लॉन्ट करते हैं। फ्लूक, एकस्मिन सफलता। A lucky or unusual thing happens by accident, not because of planning or skill. Synonyms है इसके स्ट्रोक ऑफ लक, फ्रीक या फिर flu. Example, they are determined to show that their last win was no fluke goal. Okay, तो फ्लूक यानी कि एकदम से कोई आप एकदम से लकीली कोई चीज़ हो जाए तो उसको अपन बोलते हैं फ्लूक। अब याद करने का तरीका देखिए, fall of luck is fluke, यानी कि एकदम से किस्मत आप पे मेहरबान हो गई तो वो क्या हो गया? फ्लूक हो गया। Fall of luck is fluke, luck और फ्लूक एक जैसे वर्ड्स हैं जिसको आप इजीली रिमेंबर कर सकते हैं। फ्लश, फ्लश यानी कि शर्म से चेहरा लाल हो जाना। Flush, turn red as if in embarrassment और शेम, एम्बेरसमेंट ऑफ शेम, तो यानी कि यानी कि फ्लश हो जाना यानी कि एकदम से चेहरा लाल हो जाना शर्म से या फिर आ, किसी भी चीज़ से एम्ब्रेस होके। सिनोनिम्स इसके ब्लश होना। Okay, for example, when he came, when he came girl flush, flush because she, because the house is in mess. तो हाउस कैसे में था? बहुत ही गंदे तरीके में था, तो गर्ल कैसे हो गई? जैसे लड़का आया गर्ल को देखने, कैसे हो गई? फ्लश हो गई, यानी कि बहुत ही शर्म से उसका चेहरा लाल हो गया। याद करने का तरीका, फ्लश, फ्लैश में colour of face is flush. अगर फ्लैश में अगर आप कलर ऑफ फेस देखेंगे तो कैसा दिखाई देगा? फ्लश दिखाई देगा, जो बिल्कुल लाल जैसा दिखाई देगा। तो फ्लैश यानी कि ब्लश करना, और याद करने का तरीका क्या है? फ्लैश में colour of face is flush, flash में फ्लश तो यानी कि लाल चेहरा। फ्लस्टर, घबराहट, to make somebody nervous and और confuse, specially by giving them A lot to do और by making them hurry. Synonyms इसके फ्लस्टर होना, फ्लैप होना, टीजी होना, फ्लरी होना। Example her was her face was flustered by all the attention. She was कर सकते हैं अपन इसको, she was fluster flustered by all the attention, तो यानी कि घबरा गई वो, फ्लस्टर हो गई वो सारी अटेंशन की वजह से। याद करने का तरीका, पूरा प्लास्टर करने का काम दे के फ्लस्टर किया, पूरा प्लास्टर का काम दे दिया और वो कैसा हो गया, फ्लस्टर हो गया, घबरा गया कि इतना सारा काम मैं अकेला कैसे करूँगा। तो पूरा प्लास्टर कर, का काम करने का काम दे के फ्लस्टर किया। प्लास्टर फ्लस्टर एक जैसे वर्ड्स हैं जिससे आप याद कर सकते हैं। फ्लूटेड, फ्लूटेड यानी कि कोई भी लंबी धारदार चीज़ को बोलते हैं fluted, with a pattern of curves cut around the outside. Example I buy I buy a new fluted tool. याद करने का तरीका, माई फ्लूट इज फ्लूटेड। देखिए फ्लूट जो होती है वो कैसी होती है, लंबी होती है बिल्कुल, और कट लगा होता है यहाँ पे इसके बिल्कुल, यहाँ पे भी जहाँ पे अपन एयर को अंदर डालते हैं यहाँ से। तो फ्लूट कैसी है, फ्लूटेड है। फ्लूट कैसी है, फ्लूटेड शेप में है, उसके कट लगा हुआ है एंड में, तो इजीली याद कर सकते हैं इस चीज़ से। फ्लूटर, फ्लूटर यानी कि लहराना या फिर धड़, धड़कना। To move lightly and quickly, to make something move in this way. Synonyms dart, but, fleet. Example I could feel a fluttering pulse. तो फ्लटरिंग यानी कि धड़कना या फिर लहराना। एग्जाम्पल फ्लटर, फ्लूटर का चप्पल स्लिप हो गया तो फ्लटर करने लगा। फ्लूटर का चप्पल कैसा होने लगा, स्लिप होने लगा, तो कैसा होने लगा आपको, फ्लटर होने लगा। फ्लूटर यानी कि बहुत ज़्यादा लहराने लग गए। फ्लूटर का चप्पल स्लिप हो गया तो फ्लूटर करने लगा, यानी कि लहराने लगा। फ्लूटर और फ्लटर एक जैसे वर्ड्स हैं और इजीली याद कर सकते हैं। फ्लक्स, कोई भी चीज़ कंटिन्यूस मूवमेंट में बहना और चेंज होना उसको बोलते हैं फ्लक्स होना। Fluidity, mutability, instability. Example our society in state of flux. याद करने का तरीका, मार्केट में लक्स का फ्लक्स है, मार्केट में क्या है, लक्स साबुन का क्या है, फ्लक्स है, यानी कि इसका कंटिन्यूस मूवमेंट है, बहुत सारे लोग इसको खरीद रहे हैं। तो लक्स और फ्लक्स एक जैसे वर्ड्स हैं जिसे आप इजीली याद इसको कर सकते हैं। फोडर, जो चारा होता है, भूसा होता है, उसको बोलते हैं fodder. People और things that are considered to have only one use, या फिर कोई ऐसी चीज़ जिसका सिर्फ एक ही यूज़ है उसको भी अपन फोडर बोलते हैं। सिनोनिम्स हैं इसके food, silage, hay. Example without education these childrens will end up as a factory fodder. याद करने का तरीका, डियर के फूड को फोडर करते हैं। डियर के फूड को क्या करते हैं, फोडर करते हैं। फोडर यानी कि चारा, डियर के फूड को फोडर करते हैं यानी कि उसको चारा डालते हैं अपन। ओके, तो फोडर और फोडर क्या है, फूड ही है उसका। डियर का फूड जो है वो फोडर है, तो फोडर यानी कि चारा। फाइबल, तरीका, आदत, a silly habit और स्ट्रेंज और a weak aspect of a person character that is considered harmless by other people. तो कोई भी ऐसी हैबिट या फिर सिली हैबिट, कोई ऐसा आपके जीने का तरीका, बिहेवियर जो कि बहुत ही आपका कैरेक्टरिस्टिक में से एक हो, लेकिन दूसरों को उस तरीके से हार्म नहीं पहुँचती हो तो उसको बोलते हैं फॉइबल हैबिट्स ओके कोई छोटी मोटी हरकतें, लेकिन जो ऐसी हरकतें जो कि लोगों को नुकसान ना पहुँचाए। सिनोनिम्स है इसके quirk idiosyncrasy eccentricity and kink example we have to tolerate each other's little foibles तो अगर आप दोस्त हो तो आपको छोटी मोटी एक दूसरे की जो फॉइबल हैबिट्स है, उसको झेलना पड़ेगा। ओके याद करने का तरीका all five are having a foible habits ये पाँच है ऑल फाइव है, और इनके पाँचों के क्या है? फॉइबल हैबिट्स हैं। तो ऑल फाइव फॉइबल एक जैसे वर्ड्स हैं। तो ऑल फाइव की कैसी हैबिट्स हैं? फॉइबल हैबिट्स हैं, जिनको एक दूसरे को उनको सहना पड़ेगा छोटी मोटी हैबिट्स हैं। फॉइस्ट फॉइस्ट यानी कि दबाव डालना to force on to another synonyms हैं inflict upon finagle palm off pass off example he foisted his work on me याद करने का तरीका फ़र्स्ट होने से टीचर सारा काम फ़र्स्ट करते हैं। ओके फ़र्स्ट होने से फ़र्स्ट होने से टीचर सारा काम क्या करते हैं? फ़र्स्ट करते हैं। दबाव डालते हैं एक दूसरे के ऊपर कि फ़र्स्ट कौन आएगा फ़र्स्ट कौन आएगा। तो फ़र्स्ट आने के लिए टीचर क्या करते हैं? फ़र्स्ट करते हैं। फ़र्स्ट यानी कि दबाव डालते हैं। फॉर्मेंट फॉर्मेंट यानी कि मूर्खता करना टू क्रिएट ट्रबल और वॉयलेंस और मेक it worse synonyms है foster agitate stir example they accused him of fomenting political unrest याद करने का तरीका फॉर मैनी स्ट्राइक लगा के फैक्ट्री में फॉर्मेंट करते हैं। अगर बहुत सारी स्ट्राइक लगाएँगे आप तो फैक्ट्री में क्या कर रहे हो आप? फॉर्मेंट कर रहे हो, यानी कि मूर्खता कर रहे हो ट्रबल क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हो तो फैक्ट्री में फॉर्मेंट नहीं लगाना है। क्रिएट या फिर ट्रबल या फिर वॉयलेंस नहीं करनी है, मूर्खता नहीं करनी है। फॉर मैनी स्ट्राइक लगा के फैक्ट्री में फॉर्मेंट करते हैं, फैक्ट्री फॉर्मेंट अगला वर्ड है फुल हार्डी, यानी कि अक्कड़ या असावधान टेकिंग अननेसेसरी रिस्क जो कि अननेसेसरी रिस्क लेता है, उसको बोलते हैं अपन फुल हार्डी। सिनोनिम्स है reckless rash imprudent and skill reckless और इम्प्रूडेंट दोनों इंपॉर्टेंट वर्ड है। It would be a foolhardy to sail in weather like this याद करने का तरीका, फूल लोग हार्ड काम करते हैं, वो कैसे हैं? फुल हार्डी हैं। जैसे जो फूल है, जो बेवकूफ़ लोग हैं, वो बिन बात का क्या करेंगे? हार्ड वर्क करेंगे, जो कि इसकी रिक्वायर्ड नहीं है। देखिए, इसके बैक में दर्द हो रहा है, फिर भी ये वेट उठा रहा है। तो ये कैसा है? फुल हार्डी है। फॉप फॉप यानी कि a man who is too interested in his cloth and the way he looks Banka, छैला, जो अपने क्लोथ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो, कैसा पहना है, कैसा लग रहा है, उसको बोलते हैं फॉप। सिनोनिम्स है इसके डेंटी, डूड, गैलेंट, और या फिर फिनिकी भी बोलते हैं इसको। Example fop habits are bad habits से सलमान खान। याद करने का तरीका, फॉप लोग फ्लॉप हो जाते हैं। जो फॉप लोग हैं, जो हमेशा इसी चीज़ में परेशान रहते हैं कि मैं कैसा दिख रहा हूँ, कैसा पहन रहा, पहना हुआ है मैंने कपड़े, तो वो अक्सर फ्लॉप हो जाते हैं। फॉप और फ्लॉप एक जैसे वर्ड्स हैं जिनको इजीली आप याद कर सकते हैं। फोर ए फोर ए यानी कि आक्रमण, चढ़ाई करना a short sudden attack made by military force. Synonyms इसके incursion, venture, sortie. Example scientist foray into politics. याद करने का तरीका, फोर रे वाले वाइपर से फोरे किया, ये देखिए फोर रे हैं इसके अंदर। इस वाइपर से क्या किया? फोर रे किया। फोर रे वाले वाइपर से फोर रे किया। फोर रे और फोर ए एक जैसे वर्ड्स हैं तो इजीली याद कर सकते हैं। तो फोर रे वाले वाइपर से क्या किया? फोरे किया। फोरे यानी कि आक्रामक चढ़ाई, या किसी के ऊपर धावा बोलने को भी फोरे बोलते हैं, अटैक करने को फोरे बोलते हैं, कोई नई जगह पे चढ़ने को भी फोरे बोलते हैं। तो आपको दो चीज़ें, एक्सपेडिशन, एक्सपेडिशन जो माउंट एवरेस्ट पे करते हैं उसको भी अपन फोरे बोलते हैं। तो मिलिट्री की चढ़ाई करना या फिर चढ़ाई करना, उसको अपन फोरे बोलेंगे। फोरबियरेंस, सहनशील या फिर क्षमादान, the quality of being patient, sympathetic towards other people, specially when they have done something wrong. Synonyms इसके patience, longanimity and restraint. Example, the mortgage company had acted with forbearance, only taking them to court as a last resort. याद करने का तरीका देखिए, फोर बियर पीने के बाद आप भी पापा फोर बियरेंस दिखाते हैं। आपके पापा फोर बियर अगर पापा ने पी ली है तो पापा आपको क्या दिखाएंगे? फोर बियरेंस दिखाएंगे, बहुत ही सहनशीलता दिखाएंगे, आपकी कोई गलती है तो उसको माफ़ कर देंगे। तो फोर बियर पीने के बाद पापा फोर बियरेंस दिखाते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फोर्ड। फोर्ड यानी कि बिना तैर कर पार चले जाना। Noun a shallow place in a river where it is possible to drive or walk across. Example, Himachal Pradesh has many ford places that are dangerous. तो कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे आप पार करके नदी को, जैसे कि दो ये रिवर है इसके ऊपर एक ब्रिज बना हुआ है, या कोई छोटी सी ऐसी रोड बनी हुई है जिसके ऊपर चल के ड्राइव करके या फिर आप वॉक करके इसके ऊपर से निकल जाओ, तो उसको बोलते हैं फोर्ड। फोर्ड में बैठ के फोर्ड को पार किया। देखिए फोर्ड की एक गाड़ी भी आती है, तो फोर्ड में बैठकर आपने फोर्ड को पार किया। जैसे कि अगर आपने लद्दाख का रास्ता देखेंगे, हिमाचल प्रदेश का रास्ता देखेंगे, तो एक तरफ पहाड़ होता है और एक तरफ पानी होता है, बीच में थोड़ी थोड़ी सी छोटी छोटी सी रोडें होती हैं, तो इसको बोलते हैं अपन फोर्ड। अगला वर्ड है फोरस्टेल। फोरस्टेल यानी कि पहले ही रोक लेना, to prevent something from happening और somebody from doing something by doing something first. Okay, तो किसी चीज़ को पहले ही रोक लेना और वो चीज़ नहीं होने देना को बोलते हैं फोरस्टेल करना। सिनोनिम्स हैं इसके prevent, forbid, obviate. Example, I tried to forestall her but she went away. याद करने का तरीका, before you you tea stall खोल के आपके प्लान को फोरस्टेल किया। टी स्टॉल खोल रहे थे आप और आपके प्लान को क्या कर दिया? फोरस्टेल कर दिया, यानी कि रोक दिया। ओके, तो टी स्टॉल से आप फोर स्टॉल, फोर स्टॉल को रिलेट कर सकते हैं और आप याद कर सकते हैं टी स्टॉल और forestall. Okay, tea stall खोल के आपके प्लान को क्या किया? फोर स्टॉल किया, यानी कि पहले ही रोक दिया। फॉरफीट करना, कोई भी चीज़ को जब्त करी हुई, जुर्माना खो बैठना, उसको बोलते हैं फॉरफीट कर देना। जैसे कि अगर इलेक्शन के अंदर कई सारे लोग खड़े हुए हैं और एक अगर किसी कंटेंडर को बहुत ही कम वोट मिलते हैं, बहुत ही माइनर, तो उसकी उसने जो पैसे जमा करवाए थे इलेक्शन से पहले, वो क्या हो जाते हैं? फोरफीट हो जाते हैं, यानी कि जब्त हो जाते हैं। ओके, या फिर अगर कोई जैसे विजय माल्या ने अगर अपनी प्रॉपर्टी, अगर जो लोन है वो वापस नहीं करे तो उनकी प्रॉपर्टी को क्या कर लिया जाएगा? फोरफीट कर लिया जाएगा। ये दो तरीके एग्जाम्पल है और इन दो तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं।
For example government forfeit his property याद करने का तरीका देखिए फोर फीट वाले बंदे को मार के क्राइम क्या किया? फोर फीट किया गया। यानी कि फोर फीट वाले बंदे को मार के क्या किया? क्राइम को फोर फीट किया, क्राइम को जब्त किया, क्राइम को बंद कर दिया। ओके तो फोर फीट यानी कि जब्त की हुई वस्तु या फिर जुर्माना खो बैठना। फॉरगो छोड़ देना, त्यागना। Decide not to have or do something that you have would like to or have to do किसी चीज़ को पसंद करना लेकिन उसके बाद भी नहीं करना, उसको बोलते हैं फॉरगो सिनोनिम्स इसके रेलिंक्विश एब्सट्रेन तो रेलिंक्विश और एब्सट्रेन दोनों को आपको याद करना है। Example no one was prepare to forgo their lunch for lunch hour to attend the meeting याद करने का तरीका फॉरगो करके फॉरगेट अबाउट समथिंग फॉरगो करके आपने छोड़ दिया और आप फॉरगेट हो गए किसी चीज़ के बारे में, देखिए ऑफ़िस में तो आप फ़ोटो में देख सकते हैं ये चीज़। तो फॉरगो यानी कि कि जो चीज़ आप करना चाहते हो और लेकिन आपने उसको करने के लिए छोड़ दिया किसी चीज़ को तो फॉरगो उसको बोलते हैं, छोड़ देना या फिर त्यागना। फ्रेल फ्रेल यानी कि मुलायम, नर्म, कमज़ोर, शक्तिहीन physically weak and thin synonyms इसके fragile infirm feeble and puny example is frail hands याद करने का तरीका देखिए, रेल फ्रेल होके फ्रेल हो गया। रेल फेल होके क्या हो गया? फ्रेल हो गया, यानी कि कमज़ोर हो गया। तो फेल और फ्रेल एक जैसे वर्ड्स हैं, इनको आप याद कर सकते हैं। तो रेल क्या हो गया? फ्रेल होके, फेल होके, फेल हो गया और फ्रेल हो गया, यानी कि फेल होके कमज़ोर हो गया। तो फ्रेल यानी कि मुलायम, नर्म, कमज़ोर या फिर शक्तिहीन। फ्रेंटिक, उग्र, उच्चित, उत्तेजित। Done quickly and with a lot of activity but in a way that is not very well organized. Synonyms इसके पेनाकी और या फिर हिस्टेरिकल या फिर अपराइट। तो फ्रेंटिक आपको याद तो करना ही है, उसके बाद पिनाकी भी याद करना है आपको। Your parents must be getting frantic by now, यानी कि अब तक आपके पेरेंट्स गुस्सा हो गए होंगे। याद करने का तरीका, मेरा फ्रेंड काइनेटिक चलाता है फ्रेंटिक एनर्जी के साथ। देखिए काइनेटिक और फ्रेंटिक एक जैसे वर्ड्स हैं, काइनेटिक और फ्रेंटिक। तो मेरा दोस्त काइनेटिक चलाता है कैसी एनर्जी के साथ में? फ्रेंटिक एनर्जी के साथ में, यानी कि बहुत ही उत्तेजित होकर। अगला वर्ड है फ्रॉट। फ्रॉट यानी कि लदा हुआ, भरपूर, with something filled with something unpleasant. Synonyms है इसके प्रेग्नेंट, बेसेट, लेडन। लेडन आपको याद करना है। For example there was a fraught silence. रात इज फ्रॉट विथ भूत। रात में क्या होता है? रात भरपूर होती है किसके साथ में? भूत के साथ में, लदा हुआ होती है। तो रात इज फ्रॉट विथ भूत। ओके, तो कोई भी चीज़ लदी हुई होती है, भरपूर होती है, जिसको पसंद नहीं किया जाता उसको बोलते हैं फ्रॉट। फ्रे, झगड़ का तय करना। If fabric frays or something frays it threads it in order in start to come apart. Example as the debate went on tempers began to fray, यानी कि झगड़ के तय करना किसी चीज़ को बोलते हैं फ्रे करना। फ्रे में जाने से पहले आप प्रे करते हैं, तो लड़ाई में जाने से पहले आप प्रे करते हैं। तो फ्रे और प्रे एक जैसे वर्ड्स हैं और इससे आप इसको याद कर सकते हैं। तो मैंने अभी आपको फ्रे का मतलब बताया, फ्रे का मतलब वही था, अगले में भी यही है, झगड़ा करना और इसको डिसाइड करना। फ्री बूटर, फ्री बूटर यानी कि लुटेरा, someone who takes spoils or plunder. Synonyms इसके opportunist, buccaneer and carpet bagger. Synonyms there are many food freebooter in the Indian Ocean. याद करने का तरीका, फ्री बूट का फ्री बूटर, फ्री बूट का कैसा है? फ्री बूटर है, यानी कि लुटेरा है। तो फ्री बूट का फ्री बूटर यानी कि लुटेरा। अगला वर्ड है फ्रीनेटिक। फ्रीनेटिक यानी भी वही है जो फ्रेंटिक का है, उग्र होना या फिर उत्तेजित होना involving lot of energy and activity में that is not organise synonym में फ्रेंटिक जैसे कि मैंने आपको बताया फ्रीजेंड हो गया डिस्ट्रैक्टेड हो गया as scene of the frantic activity याद करने का तरीका फ्रेंड काइनेटिक चलाता है और फ्रेंटिक एनर्जी में। फ्रीनेटिक या फिर आप फ्रीनेटिक बोल लीजिए या फिर वापस से फ्रीने फ्रीनेटिक फ्रेंटिक बोल लीजिए, दोनों एक ही बात है। फ्रिंजेंड इसका भी सेम मीनिंग है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था, इसके सिनोनिम के अंदर ये वर्ड था फ्रिंजेंड फ्रिंजेड फ्रिंजेड यानी कि उग्र होना एक्टिविटी इन्वॉल्व होना। तो आपको ध्यान रखना है कि फ्रिंजेड और साथ में फ्रीनेटिक या और फ्रेंटिक तीनों का ही एक मीनिंग है। इसके बाद है फ्रेंस्को फ्रेंस्को है picture that is painted on a wall with the plaster is still wet तो फ्रेंच फ्रिस्को फ्रिस्को पेंटिंग जो है वो होती है जो कि वेट क्ले से बनाई जाती है और जो कि वॉल के ऊपर बनाई जाती है जहाँ पे प्लास्टर कैसा होता है? वेट होता है। सिनोनिम्स इसके मूरल या फिर fresco example the church is famous for its fresco fresh cola का फ्रिंस्को तो अगर मैंने दीवार पे अगर कोला की बिल्डिंग कोला की ऐसी पेंटिंग बनाई है जिसके अंदर जो क्ले है, जो प्लास्टर है वो अभी भी वेट है तो वो कैसी है? फ्रिंस्को है, यानी कि फ्रेश कोला का फ्रिंस्को इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। फ्रीट चिढ़ना, कूदना to be worried और unhappy and not able to relax relax नहीं होना और चिड़चिड़ा होना, उसको बोलते हैं फ्रीट होना। Fretting about its won't help example है इसका देखिए fretting about its won't help because of exam result she is very fret right now याद करने का तरीका, किसी ने आपको ट्रीट नहीं दिया तो आप फ्रीट होंगे। किसी ने आपको ट्रीट नहीं दिया तो आप कैसे होंगे? फ्रीट होंगे। चिढ़ जाएँगे उससे। तो ट्रीट और फ्रीट एक जैसे वर्ड्स हैं, जिनको इजीली आप याद कर सकते हैं। अगला है फोरलोन फोरलोन यानी कि लाचार या फिर असहाय appearing lonely and unhappy synonyms इसके dejected despondent and desperate example she looked so far Tom example ये घर फोर ईयर से अलोन फोरलोन है। ये जो घर है, ये फोर ईयर से क्या है? अलोन है। तो ये कैसा है? फोरलोन है। यानी कि बहुत ही लोनली है और अनहैप्पी है, क्योंकि लोग इसमें रह नहीं रहे तो ये लोनली भी है और अनहैप्पी भी है। तो ये घर चार ईयर से अलोन है तो कैसा है? फोरलोन है। तो फोरलोन का मतलब वो लाचार ऐसा है, अनहैप्पी। फोरसेक, त्याग देना, छोड़ देना। To leave something somebody specially when you have a responsibility to stay. Synonym से डेजर्ट करना, डिसोन करना, डिच करना। She will be never forsake her vegetarian principle. याद करने का तरीका, मैंने फर्श एक साफ करने को बोला तो आप फोरसेक किया। फर्श साफ और फोरसेक एक जैसे वर्ड्स है, तो मैंने आपको फर्श साफ करने के लिए बोला और आपने क्या कर दिया? फोरसेक कर दिया, उसको छोड़ दिया। तो फोरसेक यानी कि त्याग देना या फिर छोड़ देना। फोरस्वेयर, शपथ खाकर छोड़ना। To stop doing और suing something, to make a promise that you will stop doing और यूजिंग थिंग्स। सिनोनिम्स इसके रेनाउंस करना, एब्जॉर्ब करना, डिसोन करना। Example, he always forswear her.
स्वेयर खा के फोर स्वेयर किया, यानी कि आप देख सकते हैं स्वेयर खा के मैंने क्या किया, फोर स्वेयर किया, यानी कि शपथ खा के उनको छोड़ दिया। फोर्ट, व्यक्ति का विशिष्ट गुण, I think that somebody does particularly particularly well, तो जिसके जो चीज़ कोई अच्छे से कर सकता है उसको बोलते हैं फोर्ट करना। सिनोनिम्स है इसके long, sweet and strength. Long language were never my forte. याद करने का तरीका, फोर्ट की तरह फोर्ट होता है, जो फोर्ट होता है अपना उसी की तरह फोर्ट होता है। ओके, यानी कि फोर्ट यानी कि कोई भी पर्टिकुलर एक्टिविटी या फिर टैलेंट जो कि सिर्फ वही कर सके या उस वो बहुत अच्छे से करता हो। फोर्थ राइट, फोर्थ राइट यानी कि सीधा साधा, direct and honest in man in manner and speech. Synonyms इसके up front, blunt and candid. Candid आपको ध्यान रखना है। Example, he spoke in a forthright manner but without anger. याद करने का तरीका, always for the right, forthright. ये फोटो में देख सकते हैं आलोक नाथ है जो कि अपनी अच्छे कैरेक्टर के लिए बहुत ही बहुत ही फेमस है। तो ऑलवेज राइट होते हैं ये, तो कि क्या है, फोर्थ राइट है, यानी कि बहुत ही सीधे साधे हैं। फोर्टिट्यूड, साहस या फिर धीरता। Courage shown by somebody who suffering against pain और फेसिंग ग्रेट डिफिकल्टीज, जो कि बहुत ही ज़्यादा पेन महसूस कर रहा है या फिर डिफिकल्टीज महसूस कर रहा है ज़िंदगी में, तो उसको बोलते हैं अपन फोर्टिट्यूड करना, सहना। सिनोनिम्स है इसके नेचुरल वर्च्यू और फिर resilience. Example, she endured her illness with great fortitude. याद करने का तरीका, फोर्ट की तरह एटीट्यूड कैसा है, फोर्टिट्यूड है। फोर्ट की तरह एटीट्यूड कैसा है आपका, फोर्टिट्यूड है, यानी कि हमेशा साहस भरा है। फोस्टर, पालन पोषण करना, to encourage somebody to develop. Synonyms इसके nurture, example foster parents, foster child, foster home. Poster लगा के रिलेशनशिप, रिलेशन को पोस्टर फोस्टर करते हैं। अगर आपने कोई बेटी खो गई है किसी की या बेटा खो गया है तो पोस्टर लगाते हैं आप और उसके रिलेशन को अपने क्या करते हैं, फोस्टर करते हैं, यानी कि बताते हैं कि मैंने इसका पालन पोषण किया है। तो फोस्टर यानी कि to encourage somebody to developed या फिर पालन पोषण करना। फाउंडर, गिर जाना, बैठ जाना, to fail because of particular problem और difficulty. Example, the founder because of the he founder because of the financial problems. अब याद करने का तरीका देखिए इसको, Titanic founder along with the founder. Titanic क्या हो गया, फाउंडर हो गया, अलॉन्ग विद द फाउंडर, जो फाउंडर है उसके साथ में क्या हो गया, फाउंडर हो गया, यानी कि गिर गया। फ्रैकस, मारपीट, उपद्रव, एंड नॉइजी आर्गुमेंट और fight usually involving several people. Synonyms है row, brawl, melee, argument, affray, squabble. Example है fracas between the two supporters of the two teams. याद करने का तरीका, आपके कोई फ्रॉक को कस के पकड़ेगा तो आप क्या करेंगे, फ्रैकस करेंगे, यानी कि आप उसके साथ उसके साथ जो भी है, जो भी आर्ग्यूमेंट है वो उसके साथ में करेंगे। तो अगर आपको कोई फ्रॉक को कस के पकड़ेगा तो फ्रैकस करेंगे। फ्रैकस यानी कि मारपीट या फिर उपद्रव। अगला वर्ड है फ्रैक्टियोस। फ्रैक्टियोस यानी कि चिड़चिड़ा, बैड टेम्पर और easily upset specially by small things. Synonyms इसके पीविश करना, touchy. They six fractious republics are demanding autonomy, तो इसको अपन दे हटा सकते हैं। Six fractious fractious republics are demanding autonomy. याद करने का तरीका, गुस्से वाला दानव कैसा है, फ्रैक्शियस है।
फ्रैक्टियोस है। फ्रैक्शियस नहीं बोलेंगे इसको, फ्रैक्टियोस बोलेंगे। तो गुस्सा वाला दानव कैसा है? फ्रैक्टियोस है। फ्रैक्टियोस यानी कि बहुत ही चिड़चिड़ा। सो फ्रेंड्स ये वाले वो कैप्स है जो कि आपके एफ अल्फ़ाबेट से इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। So friends thank you and all the best.